स्वागत करता हूँ व्यूअर्स आप सबका नववर्ष में मेरे चैनल में। धन्यवाद आप लोगों ने इस चैनल को अपना आशीर्वाद, शुभकामनाएँ बहुत प्रदान किया। आशा करता हूँ नववर्ष में भी आपका स्नेह इस प्रकार बराबर मिलता रहेगा। कुछ भी पूछना चाहें कमेंट बॉक्स में date of birth, time, place भेज सकते हैं। मुझे याद दिलवाइएगा। मुझे जवाब देने में देरी हो सकती है, जब भी समय मिलेगा मैं जवाब दूँगा। आज का विषय बड़ा ही महत्वपूर्ण है। ये विषय इस बात पर आधारित है कि क्या जीवों के चित्र लगाने पर बाधाएँ दूर होती है। अगर आप मुझसे पूछें तो मैं कहूँगा हाँ। व्यूअर्स, जीवों के चित्र लगाने से इसका बड़ा ही सकारात्मक प्रभाव आपके घर, बिजनेस प्रीमाइसेस, दुकान पर पड़ता है और कई प्रकार के मांगलिक कार्य घर, परिवार, ऑफिस में संपन्न होते हैं। भारतीय संस्कृति प्रत्येक जीव की रक्षा की बात करती है व्यूअर्स। पशु पक्षियों एवं वन्य जीवों की रक्षा के लिए हमारे ऋषि मुनियों ने अपना जीवन तक दाव पर लगा दिया था। ये पशु पक्षी मानव जीवन में सुख समृद्धि लाने में प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष रूप से कैसे सहायक होते हैं, आइए आज संक्षिप्त में जानिए और लाभ उठाइए। व्यूअर्स, आपने प्राचीन काल का इतिहास देखा होगा कि ऋषि मुनियों के आश्रमों में अन्य प्राणी स्वच्छंद विचरण करते रहे हैं। वे ऋषि मुनि वन्य जीवों का पोषण भी अपने परिजनों के रूप में करते थे। अनेक शिकारी राजाओं को दंडित करने के किस्से ऋषि मुनियों की गाथाओं में व्यूअर्स मिलते हैं। भारतीय संस्कृति में प्रकृति दुर्गा स्वरूपणी है। वन्य जीवों के संरक्षण का साकार रूप देने के लिए उन्हें धार्मिक चरित्रों, देवी देवताओं के प्रतीक के रूप में अथवा देवी देवताओं का सहचर माना गया जाता है। व्यूअर्स, शायद वन्य जीवों के संरक्षण को ध्यान में रखकर ही हाथी को गणेश का, सिंह, वारा, मछली और कश्यप आदि को भगवान विष्णु का, वानर को हनुमान जी का, मयूर को कार्तिकेय का, बाघ को माँ दुर्गा का, वृष, सांप आदि को भगवान शिव का प्रतीक माना गया है, ताकि लोग इन जीवों को कोई हानि ना पहुंचाए। ये सभी प्राणी हमारे जीवन को सुखी और समृद्ध बना सकते हैं। इनकी सेवा पूजा से विभिन्न प्रकार के कष्टों, असाध्य शारीरिक रोगों, ग्रहों के अनिष्ट कारक फलों और मकान के वास्तु दोष से मुक्ति मिल सकती है।
इनमें से कुछ वन्य प्राणियों का उल्लेख मैं आपके लिए कर रहा हूँ। आशा करता हूँ आपको इससे विशेष लाभ 2020 नववर्ष में मिलेगा और जीवन में देखना कितना सकारात्मक परिवर्तन आएगा। चींटी, व्यूअर्स, धर्मशास्त्रों के अनुसार चींटी को नारायण श्री हरि विष्णु का प्रतीक माना जाता है। सतयुग में नारायण भक्त प्रहलाद के पिता द्वारा उसकी नारायण भक्ति की परीक्षा लेने और उसे मारने हेतु विभिन्न प्रकारों से सताया गया था। उसे अग्नि से तप्त लोहा स्तंभ का आलिंगन करने के लिए कहा गया। बालक ने अपना आराध्य श्री विष्णु को चींटी के रूप में तप्त लोहा स्तंभ पर घूमते देखा तो उसने भी खुशी खुशी उस लोहा स्तंभ का आलिंगन कर लिया। आलिंगन करते ही वह तृप्त लोहा स्तंभ भी शीतल जल के समान हो गया। व्यूअर्स, चींटी रूपी श्री नारायण को भोजन कराने से राहु एवं शनि के कोपों का शमन होता है। सुन रहे हैं ना आप? आप मेरे से पूछते हैं, सुन लीजिए। इसके लिए व्यूअर्स, राहु, केतु एवं शनि की महादशाओं, अंतर्दशाओं, प्रत्यंतरदशाओं के काल में कसार शुद्ध घी से बुना आटा जिसमें शक्कर मिश्रित हो बनाकर जंगल में चींटियों के बिलों पर डाल डालें अथवा कसार को सूखे गोले में भर शनिवार को प्रातः जंगल में पीपल, बरगद, पिलखन अथवा शमी वृक्ष का जड़ में दबाएँ। व्यूअर्स, यह प्रयोग विशेषकर ग्रीष्म अथवा वर्षा ऋतु में करें। निश्चित रूप से क्रूर ग्रहों की क्रूर शक्तियों का शमन होगा और विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। दूसरा जीव व्यूअर्स जिसे भोजन करवाना विशेष लाभ माना जाता है वो है कुत्ता। धर्मशास्त्र के अनुसार रुद्र अवतार श्री बटुक भैरव का वाहन अथवा गण और धर्मराज यम एवं शनि दोनों ही सूर्यपुत्र का प्रतीक माना जाता है। यह पितृशांति श्राद्ध क्रम में दी जाने वाली भूत बलि का भक्षण करने वाला मुख्य जीव है। ये व्यूअर्स विभिन्न प्रकार की परलौकिक शक्तियों का संज्ञक एवं सूचक जीव भी है। ये विभिन्न प्रकार की आने वाली विपत्तियों को पूर्व सूचना देता है। इसे भोजन कराने से अपमृत्यु जैसा कष्ट भी टल जाता है। आपके घर में कोई बड़ी बाधा आने वाली है, कि बड़ा संकट आने वाला है, कोई तांत्रिक प्रयोग कर रहा है आपको मारने के लिए, आपके फैमिली को डिस्टर्ब करने के लिए, अगर आप रोज कुत्ता को लड्डू खिलाते हैं, बूंदी के लड्डू, दूध पिलाते हैं, बेसिकली स्ट्रीट डॉग्स को जो सड़क में घूमते हैं, इनकी पावर ज़्यादा होती है क्योंकि चौराहे में जाते हैं और कई शक्तियों से रात को ये इंटरेक्ट वार्तालाप करते हैं जिनको आप बिना आध्यात्म को समझे इस जन्म में नहीं समझ सकते।
इनको पता है कौन सी शक्ति कहाँ है, ये आपको सूंघ के रखते हैं, इसलिए आप पर जो हमला आती है वो खुद अपने ऊपर ले लेते हैं। कई बार आपने देखा होगा कि आपके घर के बाहर बैठने वाला कुत्ता मारा गया, इसके पीछे कोई शत्रुघात भी होता है जो कुत्ता अपने ऊपर अटैक को ले लेता है। कुत्ता को भोजन कराइएगा और देखिएगा आपके जीवन में क्या से क्या हो गया। अगर अभी तक आपके जीवन में बाधाएँ चल रही थी तो किसी भी स्ट्रीट डॉग्स को बहुत खिलाइए, बहुत ज़्यादा सेवा करिए अपने परिवार के सदस्य की तरह। फिर देखिए जीवन में कैसा परिवर्तन आता है, याद करिएगा। तीसरा जीव व्यूअर्स, जिसका आशीर्वाद प्राप्त करने से आपके जीवन में क्या से क्या हो जाए, खुशियों का अंबार लग जाए। गाय। भारतीय संस्कृति में व्यूअर्स एवं धर्मशास्त्रों में गौ अत्यधिक पूजनीय है एवं जननी का स्थान रखती है। तैंतीस करोड़ देवी देवताओं एवं सभी तीर्थों का वास बतलाया गया है। द्वापर युग में युद्ध यदुवंशी श्री कृष्ण रूपी नारायण तो स्वयं इसके सेवक पालक के रूप में विश्वविख्यात हुए हैं। व्यूअर्स, देश के विभिन्न प्रांतों में हिंदू धर्म को मानने वाले द्वारा इसकी पूजा अर्चना की जाती है। इसमें मुख्यतः देव गुरु का वास माना जाता है। ग्रहों में गुरु का स्थान सर्वोच्च है और सभी उसकी पूजा करते हैं। कोई भी क्रूर ग्रह गुरु को शत्रु नहीं मानता। लग्न कुंडली में यदि गुरु तृतीय, षष्ठम, अष्टम या द्वादश भाव में अथवा वृष, मिथुन, कन्या, तुला, मकर इत्यादि नीच एवं शत्रु राशियों में हो और व्यक्ति गौ सेवा करे, सुन रहे हैं ना, व्यक्ति गौ सेवा करे, गुरु की कुपित दृष्टि से बच सकता है। तो क्या करना है आपको? गौ सेवा। गौशाला में जाइए, गौ सेवा करिए, गाय को घास खिलाइए, आशीर्वाद लीजिए और देखिए फिर जीवन में कितना बड़ा चेंज आता है। गौशाला में जाकर गौ माता की खूब सेवा करिए। मिथुन या कन्या राशि में बृहस्पति होने पर व्यक्ति गुरुवार पाँच, नौ और बारह किलो कटी हुई हरी घास, चारा, गुड़ की डली के साथ बाहर कहीं यात्रा कर रही किसी गाय को खिलाए तो दोष का शमन होता है। गाय पालना अत्यंत शुभ है। गाय की सेवा से सभी प्रकार के वास्तु दोषों से मुक्ति मिलती है। गाय के गोबर से निवास के ईशान्य अथवा पूजा स्थान का को लोपन से भाग्य वृद्धि होता है। सुन रहे हैं ना आप? गाय का गोबर आशीर्वाद है भगवान का। पूजा स्थान अथवा बैठक के कमरे के ईशान कोण में चांदी की गाय और उसका बछड़ा रखने से भाग्य वृद्धि कारक होता है। भाग्य में विशाल विशाल परिवर्तन आना शुरू हो जाता है। आप में से जो भी मेरे से तरह तरह के सवाल पूछते हैं, ये उपाय गौ माता का सेवा करिए और देखिए आपके जीवन में छः महीने साल भर में क्या से क्या हो जाता है। ये आशीर्वाद आपको तैंतीस करोड़ देवी देवता का ब्लेसिंग्स आपके जीवन में बहुत बड़ा चेंज लेकर आएगा।
व्यूअर्स, आगे चलते हैं, जानते हैं मछली एवं कछुए। मछली एवं कछुए व्यूअर्स नारायण श्री हरि विष्णु के अवतार माने गए हैं। समुद्र मंथन से अमृत, एरावत सफ़ेद हाथी एवं विभिन्न रत्न, रत्नों सहित लक्ष्मी की उत्पत्ति हुई है। नारायण रूपी कछुए मछली का भोजन, अन्न इत्यादि खाद्य पदार्थ खिलाने से क्रूर ग्रह राहु केतु शांत होकर शुभ फलों की प्राप्ति कराते हैं। राहु की महादशा प्रारंभ होने पर व्यक्ति का तुला दान, गेहूँ का आटा गूंद कर मछली और कछुओं खिलाएँ तो राहु महादशा के क्रूर फलों का शमन हो जाता है। व्यूअर्स, आशा करता हूँ इनसे आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। आप इन जीवों के चित्रों को भी घर में लगा सकते हैं, जिससे आपको विशेष कृपा इन जीवों का बना रहे। ये जीव हमारे कोई ना कोई देवता को संबोधित करते हैं। ये इस एपिसोड का पहला भाग है, दूसरा भाग भी अति शीघ्र लेकर आऊँगा। वार्ता का अंतिम जीव है व्यूअर्स, कबूतर। व्यूअर्स, धर्मशास्त्र के अनुसार ये पक्षी देवगुरु बृहस्पति का प्रतीक माना गया है। यह शांति दूत का प्रतीक पक्षी है। देवस्थान अथवा अरण्य में कबूतर को मुक्त कराने से ग्रह बृहस्पति शुभ फल देता है। जिन व्यक्तियों की एक लग्न कुंडली में गुरु चंद्रमा से युक्त हो, गजकेसरी योग होने पर भी फल की प्राप्ति नहीं हो अथवा कर्क राशि में हो और जिनका भाग्य चंद्रमा या बृहस्पति हो, उन्हें व्यूअर्स कबूतरों को चावल, मिश्रित बाजरा देने से समाज में उच्च स्थान प्राप्त होता है। धन्यवाद व्यूअर्स, आशा करता हूँ आप इस वार्ता को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करेंगे ताकि वो तमाम व्यूअर्स, तमाम लोग जो जीवन में परेशानियों में जा रहे हैं और उनको ये उपाय मिल जाए जिससे उनको भी सुकून मिले, उनके भी जीवन में खुशहाली आए। ये पुण्य काम करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। अगला एपिसोड जल्दी लेके आ रहा हूँ, बाकी जीवों के बारे में है। नववर्ष की ढेरों शुभकामनाएँ। कमेंट बॉक्स में पूछिएगा, अगर मैं कोई जवाब देने में देरी करूँ याद दिलवाइएगा, थोड़ा बिजी रहता हूँ, जवाब दूंगा ज़रूर, लेट ज़रूर हो सकता है। धन्यवाद।